आज हम फिर से Class 8 का चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे Nitrogen Fixation. Nitrogen Fixation क्या होता है, यहाँ पर हम समझेंगे। हमारे एनवायरनमेंट में जो नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल होता है वो 2 एटम से मिलकर बनता है। ये एटम्स हैं नाइट्रोजन के, 2 एटम्स, और ये है मॉलिक्यूल। ये जो एटम्स होते हैं इनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। और ये जो नाइट्रोजन है ये एक इनर्ट गैस है। इनर्ट गैस वो होती है जो किसी से रिएक्शन नहीं करती है। बॉन्ड को ब्रेक डाउन करने के लिए काफ़ी टेम्परेचर चाहिए। तो ये बॉन्ड कब टूटता है? जब बिजली चमकती है, जब बारिश आती है तो उससे पहले बिजली चमकती है, उससे ब्रेक डाउन हो जाता है। एक तो एक कुछ बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं जो इस बॉन्ड को तोड़ देते हैं और इस बॉन्ड को तोड़ देते हैं तो ये बन गया नाइट्रोजन एटम और नाइट्रोजन एटम। और फिर ये जो नाइट्रोजन एटम होते हैं ये एनवायरनमेंट में प्रेजेंट हाइड्रोजन गैस और वाटर जो होता है उससे ये रिएक्शन कर लेते हैं और उनसे फिर ये क्या बनाते हैं, अमोनिया बनाते हैं एन एच थ्री। और अमोनिया जो बना देते हैं तो फिर ये, ये हो गया Nitrogen Fixation, क्योंकि नाइट्रोजन को ब्रेक डाउन करके, नाइट्रोजन को तोड़कर क्या बनाया, नाइट्रोजनस कंपाउंड बनाया। नाइट्रोजनस कंपाउंड मतलब अमोनिया बनाया कि नाइट्रोजन से मिलकर कोई और कंपाउंड बना, तो ये हो गया Nitrogen Fixation. ये जो Nitrogen Fixation किया किसने, जो दाल वाले फलीदार जो पौधे होते हैं जिनमें फलियां ल-, लगती हैं, जैसे मटर की फली लगती है, सेम की फली लगी, या दाल जो होती हैं उनकी फलियां लगती हैं, तो उनकी जो रूट्स होती हैं उनमें ऐसे नोड्यूल्स होते हैं, मतलब गोल गोल से ऐसे ये गोले से होती हैं इस टाइप से। और इनमें क्या होते हैं, rizobium बैक्टीरियाज होते हैं। rizobium बैक्टीरियाज नाइट्रोजन को तोड़कर नाइट्रोजनस कंपाउंड्स में चेंज कर देते हैं। तो इसने अमोनिया बना दिया। अब अमोनिया को जो प्लांट्स होते हैं वो डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। सो ये जो अमोनिया है ये, अ, एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन लेकर क्या बनाते हैं, नाइट्रेट्स बना देते हैं। नाइट्रोजन से बना अमोनिया, Nitrogen Fixation हुआ। अमोनिया को प्लांट्स डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, तो ये सॉइल में मिक्स हो जाते हैं और कुछ बैक्टीरिया सॉइल में होते हैं जो कि इस अमोनिया को नाइट्रोजनस कंपाउंड्स में चेंज कर देते हैं, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में चेंज कर देते हैं, जैसे नाइट्राइट्स। ये है नाइट्राइट्स।
फिर नाइट्राइट्स को भी प्लांट्स डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, तो ये फिर ऑक्सीजन से और रिएक्शन करते हैं और कुछ बैक्टीरिया जो ऐसे होते हैं जो नाइट्राइट्स को नाइट्रेट्स में चेंज कर देते हैं, एन ओ थ्री। देखिए अपटेक बाय प्लांट्स, प्लांट्स को कौन खाते हैं? एनिमल्स खा लेते हैं। एनिमल्स के जो वेस्ट्स होते हैं या फिर एनिमल्स जब मर जाते हैं तो उनसे जो नाइट्रोजनस जो कंपाउंड्स होते हैं वो सॉइल में मिक्स हो जाते हैं और सॉइल में मिक्स होने के बाद फिर से फिर प्लांट्स ले लेते हैं। तो एक तो ये साइकिल ये हो गई है, लेकिन जब ये सॉइल में आ जाते हैं जो ये कंपाउंड्स वापस, तो कुछ बैक्टीरिया जो ऐसे होते हैं जो कि जो नाइट्रोजनस कंपाउंड्स जो होते हैं उनको फिर दोबारा से नाइट्रोजन में चेंज कर देते हैं। यहाँ से जो नाइट्रेट थे ये, ये किसमें चेंज हो गए? दोबारा से नाइट्रोजन में चेंज हो गए और ये फिर नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में चली जाती है। ये साइकिल ऐसे चलती रहती है, नाइट्रोजन से नाइट्रोजन कंपाउंड्स बने, फिर वो सॉइल में चले गए, फिर सॉइल से फिर दोबारा से नाइट्रोजन बन गया। ये साइकिल ऐसे चलती रहती है। ये है nitrogen cycle. ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये क्यों इंपॉर्टेंट होती है अब ये पढ़ लेते हैं। Our atmosphere has 78% nitrogen gas. Nitrogen is one of the essential constituents of all living organisms as part of proteins. कि जो नाइट्रोजन होता है वो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि जो प्रोटीन्स बनते हैं वो नाइट्रोजन से बनते हैं। प्लांट्स में क्लोरोफिल होता है, उसका भी ये एक कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, एक ज़रूरी पार्ट होता है जो नाइट्रोजन होता है वो क्लोरोफिल बनाने में हेल्प करता है। जब क्लोरोफिल ही नहीं बनेगा तो प्लांट्स अपना खाना कैसे बनाएंगे? सो, इसलिए नाइट्रोजन क्लोरोफिल के लिए इम्पोर्टेंट है। नाइट्रोजन प्लांट्स के लिए क्या, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए इम्पोर्टेंट है। और न्यूक्लिक एसिड्स भी बनाते हैं, जैसे डीएनए, आरएनए वगैरह, ये होते हैं न्यूक्लिक एसिड्स। तो ये डीएनए, आरएनए बनाने के काम आते हैं। और कुछ विटामिन्स जो होते हैं वो भी नाइट्रोजन से बनते हैं। Nitrogen can not be taken directly by plants and animals. जो एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन होता है उसको डायरेक्ट प्लांट्स या एनिमल्स एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं जैसे blue green algae present in the soil fix nitrogen from the atmosphere and convert it into compounds of nitrogen. जो ब्लू ग्रीन एल्गी जो होती है वो जो नाइट्रोजन होता है उसको फिक्स करती है और नाइट्रोजन के जो कंपाउंड्स होता है उसमें चेंज कर देते हैं। Once nitrogen is converted into these usable compounds, जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होता है वो इनर्ट फॉर्म में यूजेबल नहीं था और ये जो कंपाउंड्स है ये यूजेबल होते हैं। It can be utilised by plants from the soil through their root system. और ये जो रूट, रूट सिस्टम होती है, जो ये रूट्स होती हैं, ये इन कंपाउंड्स को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। Nitrogen is then used for the synthesis of plant proteins. मतलब जो ये कंपाउंड्स बन गए उनके साथ नाइट्रोजन आ जाती है और फिर वो प्लांट्स में जो प्रोटीन्स होते हैं वो बनाने के काम आती है और अदर कंपाउंड्स बनाने के काम आती है। Animals feeding on plants get these proteins and other nitrogen compounds. जो एनिमल्स प्लांट्स को फिर खाते हैं तो वो जो प्रोटीन्स होते हैं जो प्लांट्स में वो एनिमल्स में चले जाते हैं और अदर कंपाउंड्स भी एनिमल्स में चले जाते हैं।
जब प्लांट्स और एनिमल्स मर जाते हैं तो जो बैक्टीरिया और जो फंजाई होती है जो कि सोइल में प्रेजेंट होती है, वो नाइट्रोजन जिनस जो वेस्ट होती है, मतलब उनके अंदर नाइट्रोजन जो होता है, नाइट्रोजनस कंपाउंड्स होते हैं, उनको दोबारा से डिकम्पोज कर देते हैं और उसमें से नाइट्रोजन निकल कर एटमॉस्फेयर में चली जाती है। Certain other bacteria convert some parts of them to nitrogen gas which goes back into the atmosphere. कुछ अदर बैक्टीरिया जो होते हैं वो नाइट्रोजन कंपाउंड्स होते हैं उसका कुछ पार्ट नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट कर देते हैं और वो एटमॉस्फेयर में चली जाती है nitrogen. As a result the percentage of nitrogen in the atmosphere remains more और लेस कांस्टेंट। इस साइकिल से क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होता है 78% नाइट्रोजन है, उसकी क्वांटिटी लगभग कांस्टेंट रहती है। मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा होगी या बहुत ज़्यादा कम होगी, ये लगभग कांस्टेंट रहती है। तो ये था nitrogen cycle. अगर आपको समझ आ गया है please subscribe my channel, share to your friends, और कुछ समझ नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thanks for watching.